नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक नई सक्सेस स्टोरी में। आज मेरे साथ हैं सिद्धार्थ कुमार, जिनका हाल ही में UP PCS J 2022 में सिलेक्शन हुआ है और सिद्धार्थ ने अपनी पहले ही प्रयास में 140 यानी 140वीं रैंक जो है प्राप्त की है। मैं टारगेट फॉर IQ की तरफ से सत्येंद्र सिद्धार्थ जी आपको बधाई देना चाहूँगा और कॉन्ग्रेचुलेट विश करता हूँ कि आपने पहले ही प्रयास में इस सफलता को जो है प्राप्त कर लिया है।
Thank you so much. Thank you so
कैसे लग रहा है आपको सिद्धार्थ अभी?
much. Sir अच्छा लग रहा है, एक अनसर्टेनिटी वाला पीरियड ख़त्म हो गया है, सो काफ़ी अच्छा लग रहा है।
हाँ। हम्म। जिस दिन रिजल्ट आया उस दिन रिजल्ट आने से पहले घर का माहौल क्या था और जैसे ही रिजल्ट चेक किया तो कैसा माहौल था?
जी सर। सर इसके पीछे छोटी सी कहानी है।
हम्म।
uh, मेरे पापा एक्चुअली बाहर थे और मेरी मम्मी बाहर बुआ से बात कर रही थी।
हम्म। हम्म।
तो मेरे पास एक दोस्त का कॉल आया, कहते बधाई हो।
हम्म।
मैंने कहा क्या हो गया? कहते तुम जज बन गए। मुझे लगा मजाक कर रहे होंगे सर, चलता है हमारे दोस्तों में मजाक। तो उन्होंने कहा तुम्हारी 140 रैंक आई है। मैंने कहा ऐसे? मैंने कहा नहीं नहीं। मैंने कहा पीडीएफ भेजो। सो मैंने मम्मी को बुलाया, मैंने कहा मम्मी आओ फ़ोन काट के आओ। मम्मी को लगा पता नहीं क्या हो गया। सो मैंने फिर रिज़ल्ट चेक किया तो उसमें मेरा नाम था। मैंने रैंक वैंक नहीं देखी, मैंने मम्मी को गले लगा लिया और मैं बस गले लगाए रखा। तो मम्मी को लगा कि क्या हुआ, मैं कहा रिज़ल्ट आ गया। सो वो कहती हैं कि कोई बात नहीं, अगली बार हो जाएगा। सो मैंने कहा नहीं नहीं हो गया मेरा। तो वो एकदम से हंसी, मुझे मारा, फिर कहा अरे वाह बहुत बढ़िया, और फिर गले लगाया। फिर सर पापा से मेरी बात ही नहीं हो पाई रात तक। उनके पास फ़ोन पे फ़ोन आ रहे थे, मेरे पास आ रहे थे। तो पापा रात में घर आए। तो सर जैसे मतलब हमारी जनरेशन में क्या है कि बाप बेटे के बीच में प्यार बहुत होता है पर हम जाहिर नहीं कर पाते। तो सर मुझे याद नहीं मैंने लास्ट टाइम कब गले लगाया होगा, पर उन्होंने देखा और उन्होंने देख के कहा बधाई हो, और उन्होंने गले लगा लिया। सर वो शायद औरों के लिए छोटा मोमेंट हो, सर मेरे लिए बहुत बड़ा मोमेंट था।
बिल्कुल, मतलब एक इमोशनल मोमेंट था।
जी सर। सर फिर जो एक्सटेंडेड फैमिली है वो सब चाचा हैं, माँ जी हैं, वो आए, उन्होंने उनके चेहरे पे भी एक अलग स्माइल थी। सो सर वो मतलब अनबिलीवेबल था।
मतलब जो मेहनत जो मेहनत करी थी, जो कमाई थी, वो उसका जो है
सर मुझे जज बनने की खुशी नहीं थी, मुझे सच बता रहा हूँ मैं, मुझे इसकी खुशी थी कि मैंने अपने घर वालों को प्राउड फील कराया किसी बात पे।
बिल्कुल, ऑब्वियसली ये होना भी चाहिए।
जी सर, जी सर।
तो सिद्धार्थ, आपसे काफ़ी सारी उम्मीदें हैं, आप इस interview के माध्यम से आपकी जर्नी को हम जानना चाहेंगे।
जी सर।
अब आप विस्तार से हमें अपने एकेडमिक के बारे में बताइए, क्या-क्या आपका क्वालिफिकेशन रहा और ये फिर जज बनने का कब से दिमाग में आया?
सर अ, मेरी टेंथ और ट्वेल्थ मेरठ से डीएमए से हुई है, दयावती मोदी पब्लिक स्कूल से।
हम्म।
उसके बाद क्या कहते हैं मैंने बी एल एल बी अपनी परस्यू की है M E T law school Delhi, जो एफिलेटेड है जी जी एस I P U से। उसके बाद सर अ, मैंने एल एल एम की है जो कि मेरी 2022 में कंप्लीट हुई है, doctor Ram Manohar Lohia national law university Lucknow से। सर उसके बाद मेरा जो एकेडमिक एंड हुआ था वो हुआ था 2022 के मई जून में। सर उसके बाद ये था कि अब वैकेंसी आने वाली है, अब लग जाओ। तो सर इनिशियली मेरा रुझान थोड़ा आर्मी की तरफ था, पर वो अनफॉर्चुनेटली मैं नहीं परस्यू कर पाया। तो सर नवज्योति दी हैं, वो भी जज हैं, उन्होंने मुझे कहा कि नहीं तुम लॉ में आ जाओ, यहाँ पे आर्मी की वैकेंसी निकलती है जैक डिपार्टमेंट में। मैं लॉ में चला गया। तो सर लॉ में आने के बाद सीन ये हुआ कि मैंने पता किया जैक डिपार्टमेंट का, उन्होंने कहा कि सर पाँच वैकेंसी निकलती है। तो सर मुझे लगा मर गए, बहुत बहुत दिक्कत हो जाएगी, पाँच तो बहुत तो सर उन्होंने फिर कहा कि नहीं तुम ये परस्यू करो।
बहुत कम है।
फिर सर मेरे चाचा हैं, उन्होंने कहा कि नहीं तुम judiciary ट्राई करो, ये सबसे रिस्पेक्टेबल जॉब है। तो सर उसके बाद मन में ठान ली कि नहीं अब judiciary क्लियर करना है और घर वालों को प्राउड फील कराना है। तो सर
वेरी गुड। अच्छा, ये तो आपका एकेडमिक हो गया, फिर आपने एलएलबी करी, एलएलबी करने के बाद नोटिफिकेशन आ जाता है UP PCSJ का।
जी सर। जी सर। जी सर। जी सर।
तो what about UP PCSJ, इसके बारे में बताइए। पहले प्री के बारे में हमें बताइए, क्या क्या सोर्सेज रहे आपके, सोर्सेज के साथ साथ आपकी खुद की स्ट्रेटजी क्या क्या रही।
जी सर। सर नोटिफिकेशन आया तो एक दिल में धक धक होनी शुरू हो गई कि अरे इतनी जल्दी आ गया, क्योंकि मैंने थोड़ी प्रिपरेशन लेट स्टार्ट की थी। तो सर हमारे एक फ्रेंड्स का ग्रुप था, तो हम साथ में बैठ के प्रिपरेशन करते थे। तब तक हमारे दो तीन सब्जेक्ट हमने बेयर एक्ट से पूरे अच्छे से कर लिए थे। पर नोटिफिकेशन आया और यूपी का बहुत वास्ट सिलेबस है। सो हमने कहा कि अब तो करना है, क्योंकि डेट भी आ चुकी थी कि फेब में एग्ज़ाम है। सो सर हमने तैयारी शुरू की, हमने बस एक चीज़ पे स्टिक रखा अपने आप को, बेयर एक्ट, और सिर्फ बेयर एक्ट। बेयर एक्ट का सर हमने कोई भी प्रोविज़न नहीं छोड़ा, एक भी प्रोविज़न। हम फर्स्ट से शुरू करते थे और जो भी लास्ट होता था वो पढ़ते थे। बेयर एक्ट में हमने कोई कटौती नहीं की। उसके बाद सर काफ़ी सारे केस हैं, श्री पवित्र नारायण सर हैं, उन्होंने काफ़ी गाइड किया, उन्होंने हमें केसेस के साथ प्रोवाइड किया, उन्होंने हमें बताया कि ऐसे पढ़ना है। तो सर वो किया। बाकी फिर सर ये था कि करंट के लिए सर आप हैं, आपकी वीडियोस बहुत ज़्यादा देखी हमने। हम सर ऐसा करते थे कि वो डाउनलोड रहती थी और सर खाना खाते हुए और कहीं हम कोई भी टाइम जैसे वेस्ट कहते हैं ना, खाना खाते हुए हम कुछ नहीं करते, सर मैं आपकी वीडियो आगे लगा लेता था। दिन में तीन टाइम खाना खाते हैं तो तीन टाइम एक चीज़ का रिवीजन हो जाता। और सर आपकी जो वीडियोस आती थी वो डेली बेसिस पे आती थी। तो सर उससे मुझे काफ़ी बेनिफिट मिला है। जीएस में मुझे नहीं लगता कि मुझे करंट के लिए और कुछ देखने की ज़रूरत पड़ी। एक प्रतियोगिता दर्पण और रेफर की थी मैंने, और उसमें भी सर मैं वही मार्क करता था जो आप बताते थे ना कि ये इंपॉर्टेंट है, तो सर मैं वो मार्क कर लेता था और उसके बारे में पूरा पढ़ लेता था।
मैगजीन।
तो सर प्री के लिए
अच्छा अच्छा, प्री के लिए कोई सिद्धार्थ एक कीवर्ड बताइए कि भाई अगर बच्चे ये काम कर लें तो सर अकॉर्डिंग टू ये कि प्री निकल जाएगा।
सर दो चीज़ हैं, consistency and bare act. Bare act को आप जितनी बार पढ़ोगे आपने जैसे अभी प्री देखा 130 के करीब क्वेश्चन डायरेक्ट बेयर एक्ट से थे। सर और अगर वर्स्ट डे भी होता है तो 60 से नीचे कोई भी क्वेश्चन नहीं जाता जो बेयर एक्ट से जाता है। और बेयर एक्ट से आपका फ़ायदा ये आता है, आपका अभी सर नौ एक्ट्स और जुड़े थे। सर मैंने उसमें सिर्फ बेयर एक्ट्स पढ़े थे, सिर्फ बेयर एक्ट्स।
जो नाइन माइनर रखते हैं।
यस सर सर और उसमें सारा का सारा बेयर एक्ट से ही आया है, कुछ इधर उधर नहीं आया, कोई केसेस नहीं पूछे, सिर्फ बेयर एक्ट से पूछा। तो सर उसका काफ़ी फ़ायदा होता है।
चलिए प्री आपका हो जाता है।
जी सर।
तो मेंस की तैयारी क्या पहले से ही कर रखी थी आपने या फिर आफ्टर प्रीलिम्स स्टार्ट करी, और मेंस की क्या रणनीति रही आपकी?
सर एक्चुअली मेरे पास टाइम कम था, सो, हमारा सीन ये था कि हमने प्रीलिम्स के बाद शुरू की। इस बार लकीली हमें काफ़ी टाइम मिला, तीन चार महीने मिले जो कि जनरली नहीं मिलते हैं। सो हमने उसे एक तरीके से इनकैश किया। हमने जिस दिन रिजल्ट आया उस दिन से हमने ऐसा हो गया कि अब करना है। हम रात भर पढ़ता था मैं और दिन में मैं ज़्यादा कुछ नहीं करता था, करंट को टाइम देता था। जैसे सो के उठे हैं सर की वीडियो लगा ली, उसके बाद फिर जैसे होश में आए तो सर आंसर लिखे, दो तीन आंसर लिखता था डेली के एक महीने तक, क्योंकि सर मेरी स्पीड थोड़ी स्लो थी।
हम्म, अच्छा, राइटिंग
स्पीड थोड़ी स्लो थी तो मुझे कैचअप करना था। मुझे सबने ये एडवाइस किया था कि आपको पेपर छोड़ना नहीं है, भले आपको कोई क्वेश्चन आता ना हो वो अलग बात है, लेकिन अगर आपको आता हो क्वेश्चन छोड़ दिया तो वो सुसाइडल है। तो सर हमने बस ये किया कि मेंस के लिए बस आंसर लिखो, आंसर के अलावा कोई वो नहीं है। जब तक आप लिखोगे नहीं आपको एक पैटर्न समझ नहीं आएगा। सर पहला आंसर मैं बताना चाहूँगा, मेरा एक घंटे में पूरा हुआ था।
अच्छा
सर, लेकिन रोज़ लिखते लिखते जब मैंने लास्ट आंसर लिखा वो पंद्रह मिनट में पूरा हुआ था। जो एक आंसर को देना।
मतलब जब फर्स्ट डे आपने प्रिपरेशन स्टार्ट करी तो एक घंटे में लिखा, पर जब आप कंटिन्यू प्रैक्टिस करते रहे तो वही एक घंटे का कंसाइज होके पंद्रह मिनट में।
जी सर। जी सर। जी सर। पंद्रह मिनट। जी सर।
वेरी गुड, मतलब ये प्रैक्टिस से ही हो पाया।
जी सर।
तो मतलब अल्टीमेटली अकॉर्डिंग टू ये अगर हम कहें तो मेंस डिपेंड करता है आपकी प्रैक्टिस पर।
जी सर, राइटिंग प्रैक्टिस.
तो मेंस के लिए क्या क्या सोर्सेज रहे आपके?
सर मेंस के लिए सर अगेन जीएस के लिए आपका काफ़ी ज़्यादा वो था। सर आपके वीडियोस पे काफ़ी सारी, आपके चैनल पे काफ़ी सारी वीडियोस थी जिससे मैं देखता था। जैसे छोटे छोटे टॉपिक्स आप वैसे कवर कराते थे और एंड में सर मुझे अच्छे से याद है आप फाइव टॉपिक सीरीज़ लाए थे और सर वो बताते थे।
हम्म कि इसमें पाँच पर्सन पाँच प्लेस।
तो सर वो जी सर पाँच पर्सन पाँच प्लेस, सर प्लेस के लिए पांचों प्लेस वही आई हैं।
हम्म
सर पर्सन के लिए आप इस बार थोड़ा पैटर्न चेंज था लेकिन पर्सन वही पढ़े पढ़े आए थे क्योंकि आपने बता दिए थे वो, तो सर वो याद थे दिमाग में, एक ना एक हिट था। और सर लॉ के लिए सर पवित्र नारायण सर थे, उनकी गाइडेंस काफ़ी रही है।
अच्छा, लैंग्वेज का पेपर इस बार हिंदी लैंग्वेज भी ऐड कर दिया गया था और आप तो इंग्लिश मीडियम के हैं, तो फिर आपने लैंग्वेज के पेपर को लेकर क्या सोर्सेज रहे, क्या तैयारी रही आपकी?
जी सर। जी सर। जी सर। जी सर। सर लैंग्वेज पेपर में इंग्लिश में मुझे इतनी दिक्कत नहीं थी क्योंकि हम C B S E board से हूँ मैं और इंग्लिश में मीडियम है, तो इंग्लिश में मैंने ज़्यादा नहीं किया। मैंने टॉपिक पढ़े और उसके बस कोट्स के नोट्स बनाए कि मुझे एक स्टार्ट मिल जाए, बाकी मैं एंड का लिख लूँगा। ऐसे पढ़ लिए, करंट टॉपिक्स अवेयर थे। लेकिन सर हिंदी में मेरा थोड़ा हाथ तंग था। सो सर उसमें दो तीन लोगों ने मेरी हेल्प की। जैसे आपके चैनल पे एक रविंद्र सर हैं, रविंद्र सर की वीडियोस से काफ़ी वो हुआ।
रविंद्र सर।
और सर मेरी एक दोस्त है, वो मेरा पीछा नहीं छोड़ती थी सर, मतलब मैं सो के उठाऊँ वो घर आ जाती थी कि नहीं तू लिख। तो सर उनका काफ़ी इन्फ्लुएंस रहा है, उन्होंने हमेशा साथ छोड़ा। रविंद्र सर से मैं चीज़ें सीखता था लेकिन मैं लिखता नहीं था, मैं सुन लेता था, वो आके मुझे लिखवाती थी। तो सर दोनों के कॉम्बिनेशन से मेरा हिंदी का पेपर अच्छा हो गया, मेरा पूरा हो गया।
और लैंग इंग्लिश लैंग्वेज का आपने खुद ही तैयार कर लिया।
जी सर, जी सर,
इस बार लोकल एक्ट और सब्सटैंटिव लॉ का थोड़ा सा पेपर जो पैटर्न जो है चेंज था, आपने देखा होगा, उसको कैसे मैनेज किया?
जी सर, जी सर। सर सब्सटेंटिव लॉ में मैं ये कहूँगा, जैसे कॉन्ट्रैक्ट एक्ट एक बहुत मेजर सब्जेक्ट है, उससे एक भी क्वेश्चन नहीं था सर।
हम्म।
तो सर जाते ही एकदम से ही हुआ, क्योंकि मेरा सबसे अच्छा तैयार जो था वो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट था। मैंने कहा सबसे पहले वो क्वेश्चन अटेम्प्ट करूँगा, देखा क्वेश्चन ही नहीं सर। लेकिन सब्सटेंटिव में मैं दोबारा वो कहूँगा, जब तक आपको बेयर एक्ट अगर आपको वर्ड बाय वर्ड याद है, आपको टेक्निकल वर्ड्स याद है, तो आप कहीं भी मात नहीं खा सकते। क्यों? क्योंकि आपने स्टार्टिंग में प्रोविजन दे दिया पूरा एज इट इज़, जो जो मेन चीज़ है वो दे दी, जो क्वेश्चन में डिमांड की है। तो सर उसके बाद आपके पास एक ये होता है कि मुझे एक स्टार्ट मिल गया है, अब मैं कवर कर लूँगा। उसके बाद सर दो दो केस डाल दो हर एक हर पेपर में। तो सर सब्सटेंटिव लॉ का मेरा पेपर जैसे काफ़ी लोगों का छूटा, मेरा टाइमली कंप्लीट भी हुआ और सर मेरे हिसाब से मेरा सबसे अच्छा पेपर सब्सटेंटिव लॉ का गया है, इसके बावजूद कि कॉन्ट्रैक्ट नहीं आया था सर।
कॉन्ट्रैक्ट नहीं आया।
अब लोकल लॉज की बात करते हैं सर, उसमें दो बुक हैं, समर्थ अग्रवाल और तौफीक रज़ा सर की बुक है सर, वो रेफ़र की और पवित्र नारायण सर ने हमें इंपॉर्टेंट टॉपिक बता दिए थे, तो सर वो करके काफ़ी फ़ायदा।
इसके बाद आपका मेंस हो जाता है, मतलब मेंस देखने के बाद आप श्योर थे कि हो जाएगा, हैं?
जी सर। सर बिल्कुल नहीं। सर बिल्कुल नहीं।
मतलब क्या कोई क्वेश्चन छूटा था क्या?
सर कोई क्वेश्चन नहीं छूटा था। मैं एक्चुअली मेंस देने के बाद खुशी इस बात से था कि मेरा कोई क्वेश्चन नहीं छूटा है, मैंने सारे अच्छे से अटेम्प्ट किए। पर सर कहीं ना कहीं मन में ये था कि मैंने let start किया है, मेरे से पहले बहुत नॉलेजेबल बंदे हैं जो हर चीज़ में परफेक्ट काइंड ऑफ है, मैं उन्हें देख के लगता था यार मेरा होना हो इनका होगा। सर जब रिजल्ट आया पता चला उनका किसी कारणवश रह गया और मेरा हो गया। तो सर पहले मैं सरप्राइज था कि अरे सर, लेकिन कृपा है तो हो गया।
हम्म, वेरी गुड। अच्छा, जब मेंस निकल जाता है तो फिर interview की बारी आती है, और मुझे लग रहा है कि आपने शायद कोई interview दिया नहीं होगा इससे पहले, या दिया था?
जी सर। जी सर। सर एक बस मॉक दिया था पवित्र नारायण सर ने, वो भी ब्रीफिंग की थी उन्होंने।
हम्म।
तो सर उसके अलावा सर एक्चुअली मेरा फर्स्ट डे नहीं सर, कोई रियल नहीं सर, नहीं सर।
नहीं, उस इसके अलावा कोई रियल interview, कोई जुडिशियल एग्जाम या फिर अदर interview, तो फिर उस interview interview के लिए Mock Interview कितना ज़रूरी है?
सर मुझे लगता है काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि मैंने ऐसे एज सच मॉक नहीं दिया, मैंने एक ही मॉक दिया था, वो भी सर ब्रीफिंग टाइप था। तो उसमें सर पता चलता है अपनी खामियां। जैसे सर मेरे साथ जो दिक्कत थी, मैं बहुत इम्पल्सिव था, एकदम से जवाब देता था। आपने क्वेश्चन आपका ख़त्म नहीं हुआ, मैं एकदम से बोलता था। तो मुझे बताया गया कि नहीं आप काम डाउन रहो, पहले पूरी बात सुनो, दो सेकंड का पॉज लो। सर वो मेरे लिए काफ़ी बेनिफिशियल हुआ, क्योंकि वहाँ पे एक सर बोल रहे थे, जस्टिस जो थे वो क्वेश्चन पूछते पूछते ऐसे हुए, और फिर पूछा। तो सर अगर मैं जवाब देता उनकी बात कट जाती। और सर एक बॉडी पे बैठने का तरीका, पहले मैं ऐसे बैठता था, वो पता चला कि हाँ नहीं आपको सीधे बैठना है।
बिल्कुल इंस्टेंट।
जी सर। सर तो उसका काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होता है।
जब आप interview देने गए इलाहाबाद कमीशन में, वहाँ का एक्सपीरियंस कैसा रहा आपका और कौन-कौन से क्वेश्चन आपसे पूछे गए?
जी सर। सर एक्चुअली मेरा फर्स्ट डे interview था, फर्स्ट शिफ्ट में, और लास्ट interview था। तो सर मेरे साढ़े तीन बजे के करीब नंबर आया, बैठे बैठे एग्जॉस्ट हो गए थे। ये था कि यार अब हो जाए। तो सर जैसे ही मैं गया, लेकिन वहाँ पे मुझे लगा था कि एग्जॉस्ट हो चुके हैं, लेकिन जैसे ही मैंने पैनल को देखा एक अलग सी एनर्जी थी, क्योंकि वो बिल्कुल ऐसे बैठे हुए थे, आइए। एंड सर उन्होंने अच्छे से welcome किया कि आइए पूरे कंफर्टेबल हो जाइए, आराम से बैठिए। सर उसके बाद उन्होंने मेरे से खुद पूछा कि आपके फेवरेट सब्जेक्ट क्या हैं। तो सर मैंने तीन चार बताए, उनमें से उन्होंने एक पिक किया कॉन्स्टिट्यूशन। और सर सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन से उन्होंने पूछा, लेकिन सर कोई डरने का माहौल नहीं होता, वो एक्चुअली आपसे बस इंटरेक्शन है वो सर, बस थोड़ा सा फॉर्मल हो जाता है, लेकिन बस इंटरेक्शन है, उन्हें आपकी नॉलेज टेस्ट नहीं करनी, वो मेंस में देख चुके हैं।
कोई क्वेश्चन याद आ रहा है आपके जो पूछे गए हों? आप फटाफट।
सर मेरे से सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन में पूछा गया था, मेरे से थर्टी नाइन ए पूछा गया, थ्री हंड्रेड ए पूछा गया, थ्री फिफ्टी सिक्स पूछा गया, और सर एक आ, मेरे से एक क्वेश्चन पूछा गया कि राइट टू प्रॉपर्टी कहाँ से डिलीट हुआ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
सो सर मैंने बताया नाइनटीन वन एफ। तो सर उन्होंने मुझे चार बार पूछा, are you sure?
Hmm.
Sir मैं श्योर था, लेकिन मैं इससे पहले थर्टी वन बोल पाता, उन्होंने वहीं पे रोक लिया, nineteen one F, nineteen one F. मैंने कहा हाँ सर। उन्होंने कहा देखो वो हंस रहे हैं, तो वो अनकंफर्टेबल फील कराने की कोशिश कर रहे थे, पर मैं एंड तक था कि नहीं sir, as far as I can recall it is nineteen one F. तो उन्होंने कहा एक बार सोच लो, हम तुम्हें पाँच सेकंड का टाइम दे रहे हैं। मैंने कहा सर मुझे यही याद आ रहा है। तो वो आपको चेक करते हैं कि आपका कॉन्फिडेंस कितना है सर, लेकिन वो अनकंफर्टेबल फील नहीं कराते।
कॉन्फिडेंस।
जब मैं उन्हें लगा कि मैं सोच रहा हूँ तो उन्होंने कहा अच्छा छोड़ो छोड़ो छोड़ो, अब ये बताओ। तो सर वो स्विच कर देते हैं एकदम।
Very good.
जी सर।
तो interview के बाहर आने के बाद मतलब आप कंफर्ट थे कि interview मेरा सही गया? कितने मिनट चला था?
सर मेरा interview दस से बारह मिनट चला होगा। सर एक्चुअली जो भी उन्होंने लॉ बेस पूछा वो मुझे आता था। उन्होंने थोड़े कुछ क्वेश्चन पूछे जो बाहर थे सर, उन पे मैंने लगातार पांच बार सॉरी बोला कि सॉरी सर नहीं आता, sorry sir I read about.
Sorry से अच्छा ये बताइए, बहुत सारे बच्चे पूछते भी हैं कि सॉरी बोलने से interview ख़राब हो जाता है, तो सॉरी बोलना बेहतर है या ये नहीं है, उसका क्या इम्पैक्ट पड़ता है?
सर मुझे बल्कि लगा कि सॉरी से वो ज़्यादा खुश थे मेरे, बजाय कि मैं कोई क्वेश्चन ट्राई करूं। जैसे उन्होंने देखा मैंने दो सेकंड का पॉज लिया, मैंने कहा सॉरी सर, तो वो कह रहे अच्छा अच्छा कोई बात नहीं। उन्होंने ऐसे था अच्छा अच्छा कोई बात नहीं, तो उन्हें ये था कि हाँ बता देगा ये, शायद रिकॉल ना कर पा रहा हूँ। तो सर सॉरी से कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ता है। मैंने लगातार पांच सॉरी बोले हैं स्ट्रेट कि मुझे नहीं आते हैं सर, नहीं आते हैं। तो उन्हें पता है कि नॉलेज है, वो कॉन्फिडेंस चेक कर रहे थे कि फालतू के अटेम्प्ट तो नहीं कर रहा ये, हमें घुमाने की कोशिश तो नहीं कर रहा। तो सर इससे बढ़िया है सॉरी बोल दो आप।
Very good.
जी सर।
घर आ गए आप, interview देने के बाद सिलेक्शन भी हो गया।
जी सर।
इस सफलता में वैसे हर किसी व्यक्ति की सफलता में किसी एक व्यक्ति को तो कहना बड़ा मुश्किल है, फिर भी आप इस सफलता का क्रेडिट या श्रेय किसे देना चाहेंगे?
सर सबसे पहले तो मैं ईश्वर को देना चाहूँगा, भोलेनाथ। दूसरा माता पिता। सर उन्होंने हर पल सपोर्ट किया है, उन्होंने कभी नहीं कहा कि तू ये कर तुझे अर्जेंसी है या तू ये मत कर, ये नहीं बताया कि ऐसे पढ़ वैसे पढ़, उन्होंने हर वक्त सपोर्ट किया है। बाहर कोई व्यक्ति बोलता था उन्हें खुद कह देते थे हाँ वो कर लेगा, मेरे तक कभी बात तक नहीं आने दी। उसके बाद सर आ, मेरे टीचर्स हैं, गुरुज हैं, जैसे पवित्र नारायण सर, आप हैं, दो तीन और हैं, तो सर उनका इन्फ्लुएंस रहा। साथ में सर मेरे चाचा और दी हैं, दी जो मुझे इस फील्ड में लाई और उन्होंने पुश किया। और सर चाचा ने एक कॉन्स्टेंटली टारगेट रखा मेरे सामने कि नहीं तुम्हें ये करना है, तुम्हें ये करना है, तुम्हें ये करना है। तो सर वो दो गाइडेंस ऐसी थी कि मैं इस तरफ टिल्ट हुआ। उसके बाद सर मेरे फ्रेंड सर्कल हैं और वो एक दोस्त जो मुझे पढ़ाने आती थी, सर इनका काफ़ी ज़्यादा।
वेरी गुड, मतलब दोस्तों का बहुत बड़ा रोल रहता है।
जी सर, जी सर।
यदि दोस्त दोस्त अच्छे मिल जाएं तो पूरी ज़िंदगी संवर जाती है।
जी सर।
एंड कोई मैसेज, कोई सुझाव जो आप हमारे व्यूवर्स को देना चाहें?
सर मैं ये कहना चाहूँगा कि कुछ लोगों को लगता है कि हमारी प्रिपरेशन पूरी नहीं है। प्रिपरेशन आपकी लाइफ भर पूरी नहीं हो सकती। आप जब तक एक हार्ड वर्क के साथ कंसिस्टेंसी बना के उसे मेंटेन कर रहे हैं तब तक आपका सिलेक्शन होगा। सिलेक्शन और सक्सेस बाय प्रोडक्ट है आपके हार्ड वर्क के और स्मार्ट वर्क के। मेरे पास टाइम कम था लेकिन मैंने सिलेक्टेड चीज़ें पढ़ी, लेकिन उन्हें इन डेप्थ इतना कर लिया, जैसे गाइडेंस मिली, सर ने कुछ टॉपिक बताए वो किए, पवित्र सर ने कुछ टॉपिक बताए वो किए, लेकिन वो इन डेप्थ कर लिए पूरे, उसमें कोई कटौती नहीं की। अगर सर ने बोला है कि ये करना है तो वो कर लिया, याद भी नहीं हो रहा तो दस बार पढ़ लिया उसे कि एटलीस्ट मुझे आइडिया हो जाए। तो सर सिलेक्शन का बस एक ही वो है, कंसिस्टेंसी एंड हार्ड वर्क, उसके अलावा कोई सेकंड ऑप्शन नहीं है सर।
जिन लोगों का मान लीजिएगा दुर्भाग्य कहें या कुछ कमी भी कह सकते हैं, मान लीजिएगा टू अटैम्प्ट हो गए, थ्री अटैम्प्ट हो गए, या फिर अब वो लास्ट अटैम्प्ट की ओर है, उनके लिए क्या मैसेज है आपका?
जी सर, जी सर, सर मैं यही कहना चाहूँगा कि आप रिफाइन होते हो कुछ चीज़ों से, बार बार एक प्रोसेस से जाते हो, आप रिफाइन होते हो, आप अपनी गलतियों से सीखते हो। तो सर मेरे मानने में वो हमसे बेहतर जज बन सकते हैं एक बार को। क्यों? क्योंकि वो रिफाइन हो रहे हैं, वो ज़्यादा चीज़ पढ़ रहे हैं, ज़्यादा डेप्थ में पढ़ रहे हैं। तो मेरे मानने में उन्हें हताश नहीं होना चाहिए। शायद ही आपका टेस्ट यही है मेन टेस्ट। judiciary आपका नॉलेज का टेस्ट है, लेकिन साथ में उससे बड़ा आपका पेशेंस का और कंसिस्टेंसी का टेस्ट है। जब तक आप वो चीज़ एक लेवल पे रखते रहेंगे कि नहीं मैं कंसिस्टेंट हूँ, मैं हार्ड वर्क करता रहूँगा, मैं सेक्रीफाइस करता रहूँगा, तब तक सर मैं श्योर हूँ कि उनका पक्का होगा। ऐसा हो ही नहीं सकता कि ना हो।
बिल्कुल। यूपी और बिहार और उत्तराखंड, इसमें लॉ के साथ साथ जीएस पेपर का भी एक अपना बड़ा रोल है, इसको कैसे देखते हैं आप?
जी सर, जी सर। सर मेरे मानने में वो चीज़ अच्छी है क्योंकि एक जज को हर फील्ड के बारे में पता होना चाहिए। तो सर जीएस है, जीएस जो हमें समाज से जोड़ता है, हमें पता रहता है कि अच्छा आज ये हो रहा है, हम उसमें इकोनॉमिक्स भी है, ज्योग्राफी भी है, हिस्ट्री भी है। सो चारों चीज़ें देख के तब हमारा माइंड खुलता है। तो सर मैं ये कहूँगा कि जीएस पेपर को बिल्कुल नेग्लेक्ट ना करें। जो आप क्रिकेट में होता है ना सिंगल चुराने, लॉ पेपर छक्के चौके मारना है, लेकिन मैच कभी उनसे नहीं जीता जाता। जब टेस्ट मैच की बारी आती है, जो सिंगल चुराना है वो सर जीएस के पेपर में ही है और कहीं नहीं है।
वेरी गुड।
जीएस के पेपर में छोटे छोटे टॉपिक होते हैं, आपको वो आते हैं, बस आपको थोड़ा ब्रॉडर एस्पेक्ट करके देखना है कि अच्छा ये चीज़ भी है, ये चीज़ भी है। तो सर मेरे मानने में जीएस
As a बिल्कुल, as a online institution target for IQ को कैसे देखते हैं आप?
सर मेरे लिए तो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव रहा है ये, क्योंकि सर बिना मांगे सब कुछ मिल गया मुझे। सर कोई फीस नहीं, कुछ नहीं, मुझे कहीं जाना नहीं पड़ता था। मैं बस खाना खा रहा हूँ, मैंने टेबल पे वीडियो लगा ली, मैं कहीं बाहर जा रहा हूँ, मैं ट्रैवल कर रहा हूँ, मैंने डाउनलोडेड वीडियोस देख ली। तो सर मेरे लिए तो ये चीज़ ऐसे थी कि बिन मांगे मिले मोती, मांगे मिले ला भीख। तो सर मेरे लिए तो ये मोती की बराबर है कि मुझे घर बैठे ही करंट का और कोई सोर्स नहीं था, न्यूज़पेपर पढ़ने का टाइम नहीं था, तो सर मुझे इसमें ही सब मिल गया। तो सर मेरे हिसाब से तो ये जी
वेरी गुड। प्यारे साथियों, हमारे साथ थे सिद्धार्थ कुमार। सिद्धार्थ जी, कोई लास्ट एक मैसेज अगर आप आने वाली जनरेशन को, आने वाले जो बच्चे हैं, फ्रेशर हैं, उन्हें देना चाहें तो आप बता सकते हैं।
सर। सर मेरा लास्ट मैसेज बस ये रहेगा कि ये मत समझो आप पूर्ण हो। जब आपने ये समझ लिया कि ये चीज़ मुझे आती है, आपके सुधार की जो एक वो होता है ना अंदर से जिज्ञासा, वो ख़त्म हो जाती है।
बिल्कुल,
और दूसरे बंदे को जैसे ही आपने बताया मुझे ये आता है, उसके पास जो चार चीज़ एक्स्ट्रा है वो आपको नहीं बता पाएगा। तो हमेशा ऐसे रहो कि नहीं मुझे नहीं आता और मुझे सीखना है, आप मुझे ये बताओ। चार चीज़ वो नहीं बता देगा, नहीं भी बताएगा तो आपका रिफ्रेश हो जाएगा। लेकिन कभी भी ये मत समझो कि आपको कोई भी चीज़ पूरी तरीके से आती है, आप कॉन्स्टेंटली उस पर वर्क करते रहो।
वेरी गुड। प्यारे साथियों, उम्मीद करता हूं कि सिद्धार्थ कुमार जी की बातों से आप लोग कुछ ना कुछ ज़रूर सीखेंगे। इनकी ये सक्सेस स्टोरी में हम लोगों ने जाना कि इनका किस तरीके से एक जो कैरियर रहा है, जिसमें एक स्ट्रगल फेज भी जुड़ा है, और साथ ही साथ इन्होंने आपको जो भी टिप्स दिए हैं आप उस पर ज़रूर अमल करेंगे। यदि आपका इनसे कोई क्वेश्चन है तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं, सिद्धार्थ से हम बात करके उसका हम आपको रिप्लाई करा देंगे। अगेन मैं पूरे टारगेट फॉर IQ परिवार की तरफ से आपको बधाई देता हूँ एंड कॉन्ग्रेचुलेट विश करता हूँ और भविष्य के लिए भी शुभकामनाएं देता हूँ।
Thank you sir,
Thank you.
thank you so much sir.